Hello guys, welcome back to my channel kitchen Gunjan की। और आज मैं बहुत इंटरेस्टिंग सी रेसिपी लेके आई हूँ आपके लिए। बहुत मज़ा आने वाला है, आप इस रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखना। बहुत अच्छी रेसिपी है ये और ट्राई भी ज़रूर से करना। मैंने ली है यहाँ पे हरी मिर्च और लहसुन, तो इसकी चटनी है ये, बिल्कुल अचार के फ्लेवर की, आप ज़रूर से इसको ट्राई कर सकते हो। तो इसको बनाना हम शुरू करते हैं। मैंने ली है यहाँ पे हरी मिर्चें। हरी मिर्चें हैं बिल्कुल लंबे वाली और इनके डंठल भी मैंने तोड़ दिए थे। इनको वॉश करके रखा है। साथ ही में ले ली है लहसुन की कलियाँ पंद्रह से बीस, राई ली है, मेथी दाना लिया है और यहाँ पे लिया है धनिया और सौंफ। ये चार ही मसाले मैंने लिए हैं। अब कर लेंगे पानी को गरम। गरम पानी में हम डालेंगे हरी मिर्चें और इनको अच्छे से उबाल लेंगे। ये देख सकते हो, ठंडे पानी में नहीं डालना है, थोड़े गर्म होने के बाद ही हमें डालना है। साथ ही मैं डाल दूँगी इसमें लहसुन। अच्छी क्वांटिटी में हमें लहसुन लेना है। अब इसको उबाल लेंगे अच्छी तरह से। आप देख सकते हो मैंने एक उबाल आपको दिखा दिया है, ले लिया है एक उबाल इसमें। अभी इसका कलर चेंज नहीं हुआ है। जब तक हरी मिर्च का कलर चेंज नहीं होता तब तक हमें इसको गैस पे ही रहने देना है, यानी कि उबालना है अच्छी तरह से। दोबारा से चेक कर लेते हैं एक बार। अब देख सकते हो कितने अच्छे से उबल गई हैं, कलर भी चेंज होने लग गया है। अब बस गैस को कर देंगे बंद। तो मैंने गैस बंद कर दी है और इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे यहीं पे। अब कर लेते हैं मसालों को रोस्ट। हल्का सा भून लेंगे मसालों को खुशबू आने तक। चार ही मसाले लिए हैं मैंने। अब ये हो गए हैं, मैंने गैस बंद कर दी है। हल्का सा ठंडा होने देंगे, उसके बाद निकाल लेंगे इनको एक कटोरी में। ये देख सकते हो आप, खुशबू बहुत अच्छी आने लग जाए तभी हमें निकाल लेना है मसालों की। अब इसको भी हम छान लेते हैं। थोड़ा सा हल्का सा ठंडा हो गया है, एकदम से नहीं छानना है। पानी से अलग कर लेंगे इनको। ये देख सकते हो आप, तो लहसुन अच्छे से कुक हो गया है, आप देख सकते हो। इसी तरह का चाहिए, बिल्कुल अच्छा फ्लेवर आएगा बहुत। अब क्या करेंगे, मसालों को ग्राइंड कर लेते हैं। दरदरा सा कूटना है या फिर आप पीस सकते हो, इसको ग्राइंड कर सकते हो। पानी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना है। ये देख सकते हो कितना अच्छे से कुट गया है या पिस गया है, ग्राइंड हो गया ये। अब इसको भी मैं निकाल लूँगी। ये देख सकते हो आप कितने बढ़िया से हो गया है मसाला तैयार। अब क्या करेंगे, सेम जार में मैं डाल दूँगी हरी मिर्चें और लहसुन और इसका एक बना लेंगे पेस्ट। दरदरा सा ही बनाना है, बहुत ज़्यादा ग्राइंड नहीं करना है और इसमें पानी भी ऐड नहीं करना है क्योंकि मिर्चों में हल्का हल्का पानी होगा, उसी से काम चल जाएगा। ये देख सकते हो कितने बढ़िया से हो गया है तैयार। ये भी बिल्कुल इसी तरह का हमें चाहिए।
अब डाल देंगे कढ़ाई में मस्टर्ड ऑयल। आप इसको लोहे की कढ़ाई में बना सकते हो, बहुत अच्छा बनेगा। तेज़ गरम करेंगे तेल को और उसमें सारे मसाले डाल देंगे। साथ ही में डाल देंगे एक चम्मच हल्दी। बस इसमें और एक्स्ट्रा मसाला कुछ नहीं डालना है। गरम तेल करिए तेज़ अच्छा खासा, उसमें डालना है हमें मसाला। अब मैंने डाल दिया है ये पेस्ट। अब इसको अच्छी तरह से हमें भूनना है। बहुत ज़्यादा कुक नहीं करने मसाले हमें गरम तेल में। अब मैंने इसमें नमक भी ऐड कर दिया है एक चम्मच। आप अपने अकॉर्डिंग नमक डाल सकते हो क्योंकि हमने यहाँ पे मिर्च ली है इसलिए। अब इसको अच्छी तरह से भूनना है ताकि ऑयल ऊपर ऊपर आ जाए, यानी कि मसाला अच्छे से भुन जाए। तो ये है हरी मिर्च और लहसुन की बढ़िया टेस्टी सी चटनी, आप ज़रूर से इसको ट्राई करें।
तो आप देख सकते हो बिल्कुल बढ़िया सी बन गई है ये और मैं गैस को बंद कर दूँगी अब क्योंकि ये अच्छे से कुक हो गई है। तो इसी तरह की हमें चाहिए ये। आप तेल देख देख सकते हो इसका कितने अच्छे से सेपरेट हो गया है तो ये अच्छे से कुक हो गई है। अब हल्की सी ठंडी होने देंगे हम कढ़ाई में ही और उसके बाद हम इसको किसी भी चीज़ में जिसमें भी आप चाहें इसको स्टोर करके रख सकते हो। इसका टेस्ट बहुत अच्छा बना रहेगा, इसको फ्रिज में रखने की भी ज़रूरत नहीं है, ये रूम टेम्परेचर पे अच्छी से मैनेज कर पाओगे आप, क्योंकि ये मिर्च का अचार ही है एक तरह से, लेकिन टेस्ट बहुत अच्छा है इसका, बिल्कुल अलग है। आपको इसमें सीड वगैरह निकालने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। और हरी मिर्च आप तीखी भी ले सकते हो, लेकिन तीखी आप कोशिश करना कि इसी तरह की हरी मिर्च होनी चाहिए, तीखी में बहुत ज़्यादा तीखा हो जाएगा वो। अभी अचार बिल्कुल बन के तैयार हो गया या फिर आप हरी मिर्च और लहसुन की चटनी भी बोल सकते हो इसको। तो इसको एंजॉय कर सकते हो आप दाल चावल के साथ या फिर जिसके साथ भी आप पसंद करो, और इसको पराठे के साथ भी इंजॉय किया जा सकता है। तो ये बन के तैयार हो गई है। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो ज़रूर से ट्राई करना। चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आपको आगे की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलती हूँ नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।